जब मेरी पोस्टिंग यहां पर आये थी तो मुझे नुह के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं था जो पता भी था वो थोड़ा नेगेटिवी पता था लेकिन आज यहां पर अपने कल्चर का इतना अच्छा शोकेस होते हुए देखे मुझे सच में बहुत खुशी हो र है कि मुझे करीब 3 महीने का समय यहां पर हुआ है शरुआत में जब मैं आई थी तो इस इलाकी के बारे में गलत बातों का प्षजार ज़्यादा किया जाता था लेकिन आज यहां की सांस्कृतिक विरासत के बारे में च्छान कर बहुत अच्छा लगा और इस तरह के हम वोते रहने चाहिए यह बाहात्रों की सर्चमी है और हमेशा यहां एकता और भाई चारा पना कर रखना चाहिए उन्हें बहुत खुशी हो रही है उन्होंने मिवाद की सामाचिक बुद्धी लोगों को संबोधित करते हुए मिवाद चेत्र की जम कर तारिव की आप देखरें नुह मिवाद से लियाकत अलीक रिपोर्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीचिएगा और रोचना देखते रिएगा जिले की तमाम चोटी बड़ी खाब रहे हैं पधारने पर मैं मुख्यतिती महोदें डीसी सर श्री दिरेंद खड़ेटा जी कारिक्रम के आयोजक श्री नरेंद विजान्या जी आईपीस स्पी नू कारिक्रम की अध्यक्षता कर रहे श्री मुकेश कुमार डाइरेक्टर सर यहां उपस्तित सभी प्रशासनिक अधितार जिला नू के सभी मौजिज गणमान विक्ति तता आज के कारिक्रम में चार्चान लगाने वाले सभी प्रतिभावान के लोकारों का महुदे से धन्यवाद करती हूँ मेरे हिसाब से तो बहुत ही शानदार कारिक्रम था मैं यहां बाहर से हूँ मुझे बहुत सारी चीजों का पता नहीं था मेरे लिए सारी चीजें नई थी तो मैंने तो बहुत जादा एंजॉए किया है और मैं यहां पर तीन-चार महीने से हूँ मेरे सामने पहली बार ऐसा कारिक्रम हुआ है और मैंने यह चीजों करी कि जादा तर जो अपने कलाकार थे उनके पास बहुत कुछ था यहां पर शोकेस करने के लिए तो अगर आगे और उनको मौके मिलते हैं तो और भी इससे बहतरीन और भी अच्छे से अच्छा कारिक्रम हम सब के लिए ला सकते हैं और वो हमारे लिए बहुत गर्व की बात होगी कि हम अपने मेवाद जिले को एक अच्छे तरीके से पूरे हर्याना पूरे देश के सामने अगर शोकेस कर पाएं जब मेरी पोस्टिंग यहां पर आयती है तो मुझे नूं के बारे में जादा कुछ पता नहीं था जो पता भी था वो थोड़ा नेगेटिवी पता था लेकिन आज यहां पर अपने कल्चर का इतना अच्छा शोकेस होते हुए देख के मुझे सच में बहुत खुशी हो रही है और इस कारिक्रम के सभी कलाकारों ने ना केवल देशभक्ती के गीतों से समा बाधा बलकि मेवाद की सांस्कृतिक विरासत को भी तमाम गीतों वो गजलों के माध्यम से हमारे सामने प्रस्तुत किया और इस देश की गंगा जमनी तहजीब का भी एक बहतरीन नमूना पेश किया है मेवाद शेतर के लोग एक दूसरे के सुख दुख में शामिल होकर यहां की शादियों त्योहारों सभी कारेखमों में शर्कत कर और विशेश तोर पे सभी के दुख और कठिनाई के समय में एक दूसरे के साथ खड़े होके हमेशा से ही आपसी भायचारे का परिचय देते आए हमें खाल में ही जो केमपी एक्सप्रेस वे पर हादसा हुआ था उसमें भी बहुत दुखत गटना थी पर उसमें भी ये जीज़ हमें देखने को मिली कि कैसे व्रिंदवन से जो तीर थे आत्री आ रहे थे उनकी बस में आठ लगने पर जो हमारे यहां के नौजवान थे उन्होंने उस बस को रुखवाया और हर संभव मदद थी तो यह अपने आप में एक आपसी एकता की बहुत अच्छी मिसाल है और मैं आशा करते हूँ कि भविश्य में भी ये आपसी सौहार्द और हमारे आवाम में जो सांप्रदाइक सौहार्द है वो बना रहे और सभी लोग एक दूसरे के साथ एक दूसरे के सुगदुग में ह मैं शौर कि नूम पुलिस के जितने भी लोग अभी यहां पे हैं सब बहुत प्राउड फील कर रहे होंगे और I only hope कि आगे भी ऐसे कारिक्रम और हूँ और बाकी नूम पुलिस की आपको कभी भी कहीं भी किसी तरह की सुरक्षा, सहायता, किसी भी चीज की आप शक्ता हो त की मदद करने को तयार हैं और बदले में हमें भी हमेशा आपसे help मिलती आई है, सहायता मिलती आई है और मैं उमीद करती हूँ कि आगे भी यह सहायता आपकी तरफ से मिलती रहे हमारा आपसी काम एक दूसरे के मदद करने का रहे तो यह आप लोगों से मैं उमीद करती और इसी के साथ आप सभी का शानल मेवाद कारिकरम का हिस्सा बनने के लिए यहाँ पर इतनी देर तक रुखने के लिए और यहाँ जो कलाकारों ने प्रस्तुती दी उनका होसला आफ़ाई करने के लिए नूप पुलिस की तरफ से और हम सभी की तरफ से बहुत बहुत झाल झाल झाल